गुड मॉर्निंग बच्चो मैं मीनू गणित अध्यापी का जीजी एचस मूनक से कैचप प्रोग्राम के अंतरगत आज की एजुसेट कक्छा में आप सभी का स्वागत करती हूँ बच्चो आज हम कक्छा आठ के अध्यायचार आकडो का प्रबंधन के बारे में पढ़ेंगे हमने इस अध्याय को कक्छा साथ में भी पढ़ लिया है जिसका हम आज निस्तार रूप से डिविजन करेंगे आकडो का प्रबंधन हम आकडो का प्रबंधन किस प्रकार करते हैं यहां उनके प्रतिनिधी मानों के बारे में बताया गया है हम आकडों के प्रभंधन के लिए माध्य, बहुलक और माध्य, इन तीन प्रतिनिधी मानों का प्रियोग करते हैं और जब हमें आकडों को चित्र द्वारा या तुलना के लिए दर्साना होता है तो हम दंड आलेक का प्रियोग करते हैं इसी प्रकार आकडों की बारंबारता या उनकी बहुलता को दिखाने के लिए हम संयोग एवं प्राइक्ता द्वारा भी उनका प्रबंधन करते हैं तो आएए चलते हैं नेक्स स्लाइड में इस स्लाइड में हमने कुछ आकडों के बारे में सूचना एकत्र की ये आकडे क्या बताते हैं? ये आकडे 26-2020 को विभिन नगरों का तापमान दरसाते हैं जिनको हमने एक सार्णी द्वारा दरसाया गया है इन आकडों से हमें उस निश्चे दिन पर किसी भी नगर का तापमान वे उनके तापमानों का अंतर आधी सूचनाओं के बारे में पता होता है इनको दंड आलेखो द्वारा भी प्रदर्शित किया जाता है तो आए नेक्स स्लाइड में देखते हैं हम इनका प्रबंदन किस किस प्रकार से कर सकते हैं तो आईए बच्चो इस सिलाइड में हम माध्य किस प्रकार निकालते हैं यह जानेंगे एक कक्षा का उधारन प्रस्तुत किया गया है यहाँ एक कक्षा चल रही है जहां अध्यापी का अपने बच्चों से उन बच्चों की आयू के बारे में पूचती है और बच्चे विभिन प्रकार से उतर देते हैं रीना कहती है मैं बारे वर्ष की हूँ विकास मैं ग्यारे वर्ष का हूँ राम मैं बारे वर्ष का हूँ राधा मैं तेरे वर्ष की हूँ और कमल मैं बारे वर्ष का हूँ इन सभी बच्चों की आयू का माध्य निकालने के लिए हम, सभी बच्चों की आयू का योग करके, कुल बच्चों की संख्या से भाग करते हैं, तो आईए हम माध्य सूत्र का प्रियोग करते हैं, माध्य बराबर सभी प्रेक्षणों का योग, बटे प्रेक्षणों की संख् जो की बराबर आता है यहां उपर आयू दी हुई है 12 प्लस 11 प्लस 12 प्लस 13 प्लस 12 बटे 5 यो करने पर 60 बटे 5 आता है जिसको अब हम 5 से भाग देंगे और 5 से भाग देने पर भाग कैसे होगी 5 इकम 5 एक बार भाग जाएगी और 60 में भाग देने के लिए हम 5 का पहाडा पढ़ेंगे तो 12 पंजे 60 होता है इसलिए 5 बारे हम 60 और बारे बार भाग जाती है और उत्तर आता है बारे वर्स यह इसका माध्य है प्रसार या परिसर जब हम आकडो या प्रेक्षणों को एकत्रित करते हैं तो हमारे प्रेक्षणों की सुरुआस से अन्तक उनका प्रसार ज्याद करने के लिए हम सबसे बड़े प्रेक्षण में से सबसे छोटे प्रेक्षण को घटा कर परिसर ज्याद करते हैं अर्था सूत्र है सबसे बड़ा प्रेक्षण, माइनस सबसे छोटा प्रेक्षण अब हम परिसर और माध्य को ग्याद करने के लिए एक उधारन द्वारा समझेंगे इसके लिए एक नगर में किसी विशे सब्ता के साथ दिनों में हुई वर्षा को निमलिखित रूप से रिकॉर्ड किया गया सोमवार को 0.0 mm, मंगलवार 12.2 mm, बुदवार 20.5 mm, ब्रिस्पतिवार 2.1 mm, सुक्रवार 0.0 mm, सनिवार 5.5 mm, रवीवार 1.0 mm और अब हम इन उपरोक्त आंकडों से वर्षा का परिसर और माद्य वर्षा ग्याद करेंगे तो वर्षा का परिशर बराबर सूत्र है अधिक्तम वर्षा माइनस नियुनतम वर्षा अधिक्तम वर्षा 20.5 माइनस नियुनतम वर्षा 0.0 mm घटाने पर उत्तर आया बराबर 20.5 mm इस प्रकार सप्ता की मध्यवर्षा भी ग्यात करेंगे और उसके लिए सभी आंकडों को जोड़कर साथ से भाग करेंगे सभी आंकडों को जोड़ने पर आएगा 41.3 mm और 41.3 mm को जब हम साथ से भाग करेंगे साथ पंजे 35, 6 बचने पर 63 हो गया, साथ नम 63 और बराबर 5.9 mm आ गया उत्तर एक कोस्चन को स्वयम करके देखेंगे प्रथम पांच उन संख्याओं का माध्य एवम परिसर्जाद कीजिए इसी प्रकार इसको हल करेंगे इस दुकान को देखिए, अब यहां बताईए कि यह दुकानदार कैसे पता लगाएगा, कि इसकी कौन सी ड्रेस या कौन सी कमीज सबसे अधिक बिक्ती है तो बच्चो यह बहुलक का प्रियोग करेगा बहुलक, यह आंकडों का एक अन्य प्रती निधी है जिसमें की हम दिये हुए प्रेक्षणों के एक सम्हू में से सबसे अधिक बार आने वाले प्रेक्षण को ग्याद करते हैं और जब दुकानदार यह है पता लगाएगा कि उसकी कौन सी कमीज सबसे अधिक बिकी है अर्थात यही उस सभी कमीजों के सम्हू का बहुलक है इसी प्रकार किसी कक्षा में एक अधियापक कैसे पता लगाएगा कि मेरे किस छात्र की उपस्थिती सबसे अधिक है वे सभी दिये हुए छात्रों की उपस्थितियों के सम्हू को देखेगा और वहाँ जो छात्र सबसे अधिक बार आया है वही उस छात्र की उपस्थितियों का बहुलक होगा तो आईए और प्रियोग के लिए इनके उधारन देखते हैं और अच्छी तरह से समझेंगे नेक्स स्लाइड में माध्यक ऐसा मध्यमान जो आकड़ों को दो बराबर समुहों में विभाजित करता है यह मान आकड़ों का माध्यक कहलाता है दिये गए आकड़ों को आरोही या अवरोही क्रम में जब हम व्यवस्थित कर लेते हैं तो उनके मध्यका मान ही माध्यक होता है जैसे कि यहाँ एक अक्षा में टेस्ट लिया गया और टेस्ट में प्राप्त अंक दिये गए 27, 29, 30, 31, 32, 35 इसमें 31 बिल्कुल बीच का मान है, मद्य का मान है जो हमारे बाकी 3-3 आंकडों के समुह बनाता है इस प्रकार 31 माध्यक है क्योंकि ये आंकडों को 2 बराबर बराबर समुहों में विभाजित कर रहा है, 3-3 के समुह बना रहा है और 32 यहाँ पर 2 बार आया है आंकडों में, यह आंकडों का बहुलक है क्योंकि यह सबसे अधिक बार आंकडों में प्राप्त हुआ है तो आईए एक प्रस्ण द्वारा माध्य बहुलक और माध्यक निकालना सेखते हैं प्रस्ण है एक क्रिकेट मैच में 11 खिलाडियों द्वारा बनाए गई रन इस प्रकार हैं कि 6, 15, 120, 50, 180, 10, 15, 8, 10, 15 अब हम यह बताएंगे कि इनका माध्य, माध्यक और बहुलक क्या ये तीनों समान हैं उसके लिए सबसे पहले हम दिये हुए आकडों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करेंगे व्यवस्थित करने के बाद हम इसमें माध्य का सूत्र लगाएंगे माध्य का सूत्र होता है माध्य बराबर प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की कुल संख्या यानि हम दिये गए सभी प्रेक्षणों का योग करेंगे और फिर उसको प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देंगे योग करने के लिए लिखेंगे हम बराबर 6 प्लस 8 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 15 प्लस 15 प्लस 50 प्लस 80 प्लस 100 प्लस 120 बटे 11 अब हम इनके योग को 11 से भाग करेंगे और इस प्रकार योग करने पर योग आया 429 और बटे 11 हो गया जब हम 11 से भाग करेंगे 3 बार 11 तिया 33, 9 बचा 42 में से 11 निम्निन्याण में कटने पर 49 आया, आकडों में सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण बहुलक होता है, यहाँ पर सबसे अधिक बार आरोही क्रमे व्यवस्थित करने के बाद आकडों में 15 आया है, तो 15 बहुलक और मध्य वाला प्रेक्षण जो इनको 5-5 के दो समुहों में बाट रहा है आकडों को, वह 15 है, इसलिए माध्यक भी 15 है, और बहुलक और माध्यक दोनों ही 15 है, लेकिन माध्य बराबर नहीं है, अत्या आकडों के माध्य, बहुलक और माध्यक तीनों समान नहीं है, और प्रस्ण है निम्लिकित के बहुलक ज्याद कीजिए तो सभी बच्चे अपनी नोट बुक पर इस प्रस्ण को स्वयम हल करेंगे। दंड आलेक क्या होता है दंड आलेक क्या आपको पता है क्या कभी जानने की कोशिस की है। जब हम सूचनाओं को एकतित करते हैं और बारम बारता बंटन सार्णी के रूप में पहले व्यवस्थित करते हैं और फिर उनको दंड आलेकों द्वारा निरूपित करते हैं तो इस प्रकार हम दंड आलेकों का सूचनाओं को व्यवस्थित करने के लिए निर्मान करते हैं। जैसे कि सामने चित्र में X अक्षपर एक कक्षा के कुछ विधार्थियों के नाम दिये गए हैं बाली, दीप्ती, फयाज, गीतिका और हरी तथा Y अक्षपर इन बच्चों के 600 में से प्राप्त अंकों को दर्साया गया है और इनकों दर्साने के लिए हमने लाल रंग के इस्तंबो का प्रियोग किया है इनी को हम दंड आले कहते हैं इन दंड आले को बनाने के लिए हम एक इस्केल का प्रियोग करते हैं जैसे कि यहां दिखाया गया है एक इकाई बराबर 100 अंग तो इस परकार हम दंड आले को का निर्माण करते हैं तो आईए किस प्रकार बनते हैं ये दंड आलेक हम नेक्स स्लाइड में विस्तार से सीखेंगे दंड आलेक को बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है कि हम किस प्रकार एक स्केल या माप दंड का चुनाव करेंगे दंड आलेक को बनाने के लिए सबसे पहले हमें स्केल का चुनाव करना पड़ता है क्योंकि दंड आलेक समान चोड़ाई के दंडो द्वारा संख्याओं यानि आकडों का निरूपन है तथा दंडों की लंबाईया बारम बारताओं और चुने हुए स्केल पर ही निर्भर करती है तो आईए सीखते हैं कि हम किस प्रकार इसके स्केल के लिए माप दंड का चुनाव करेंगे उदहार नार्त एक दंड आलेख में जहां संख्याओं को इकाईयों में दर्साना है आलेख एक प्रेक्षण के लिए एक इकाई लंबाई निरूपित करता है यानि यदि हमें एक प्रेक्षण को वहां दिखाना है तो एक इकाई का मतलब एक प्रेक्षण के लिए एक इकाई लंबाई और अगर हमें उसे दहाई या सैकडों में दर्साना है तब हमारा एक इकाई लंबाई दस या सो प्रेक्षणों के बराबर होती है जैसे की सामने एक ग्राफ पेपर द्वारा दंड आलेखों को दिखाया गया है इसमें राज्य के विधान सवा चुनाव क्या पर्याम दर्साया गया है और सभी दलों को दल P, दल Q, दल R, दल S तथा दल T द्वारा X अक्ष पर दर्साया गया है और उनके द्वारा प्राप्त की गई सीटों को Y अक्ष पर दर्साया गया है दल P के लिए जो दंड आलेख बनाया गया है उसके लिए सबसे पहले हमने स्केल का चुनाव करना था हमने स्केल माना एक इकाई बराबर दस सीटे क्यों माना हमने यह स्केल क्योंकि यहां पर अधिक्तम सीटे 120 तक दंड आलेख गया है तो हम दस दस के खाने बना कर हम यहां एक इकाई बराबर दस सीटे मान लेंगे और दो इकाई में 20 सीटे इस प्रकार 120 तक यह दंड आलेख 120 सीटे प्राब्त करने के लिए यह 12 इकाई तक पहुँच गया दल क्यों ने 100 सीटे प्राब्त की इसलिए यह 10 सीटों तक पहुँच गया और दल आर ने 90 सीटे प्राब्त की तो यह सामने 9 इकाई 90 सीटों तक दरसाया गया है अब दल S एक इकाई, दो इकाई, तीन इकाई, चार इकाई, पांच इकाई इस प्रकार पचास सीटे दरसाने के लिए हमने पांच इकाईों का प्रियोग क्या है दल टी ने सो सीटे प्राप्त की है तो एक इकाई, दो इकाई, तीन इकाई, चार इकाई, पांच इकाई, छे इकाई, साथ इकाई, आठ इकाई, नो इकाई और दस इकाई इस प्रकार दस इकाई बराबर सो सीटों को परदर्सित किया गया है और अब हम आगे और दंड आलेक को किस प्रकार बनाते हैं यह विदी सीखेंगे दोहरा दंड आलेक भी साधारन दंड आलेक की तरह ही बनाया जाता है आकडों की तुलना करने के लिए जैसे की दिये गए प्रस्न में कुछ वर्सों में अंग्रेजी और हिंदी की पुस्तकों की विक्री का दोहरा दंड आलेक दिखाया गया है इस दोहरे दंड आलेक को बनाने के लिए चूकी संख्या सैक्डों में है स्केल एक इकाई बराबर सो पुस्तके लेंगे और फिर एक्स अक्षपर वर्सों को निरूपित करेंगे उसके बाद वाई अक्षपर अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी के दंड आलेकों को भी निरूपित करेंगे और इस प्रकार दोहरा दंड आलेक बनाया जाता है